Hello friends, welcome to our channel The Trending headline. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं इंडियन गवर्नमेंट और Social Media फर्म्स के बीच जो कंट्रोवर्सी चल रही है और इसमें क्या नई बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए इन शॉर्ट में जानते हैं ये पूरा मैटर क्या है। 25 फरवरी 2021 को ministry of electronics and information technology ने न्यू आईटी रूल्स बनाए और तमाम Social Media प्लेटफॉर्म्स को तीन महीने का टाइम दिया गया इन रूल्स के साथ कंप्लाई करने के लिए। गवर्नमेंट की दी हुई डेडलाइन 25 मई को समाप्त हो गई। उसके अगले ही दिन 26 मई 2021 को व्हाट्सएप ने दिल्ली हाई कोर्ट में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पर केस डाल दिया। व्हाट्सएप का कहना था कि न्यू आईटी रूल्स पूरी तरह से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और राइट टू प्राइवेसी को वायलेट करते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसके पीछे रीजन ये दिया है कि तमाम रूमर्स और फेक न्यूज जो इन बड़े बड़े Social Media प्लेटफॉर्म से सर्कुलेट होती हैं उन पर लगाम लगाई जा सके। और अभी जो नई बड़ी अपडेट निकल के आ रही है उसमें एक्सेप्ट Twitter सभी बड़े Social Media फर्म्स ने वो सारी डिटेल्स गवर्नमेंट को शेयर कर दी है जो न्यू आईटी रूल्स के अंडर उनसे मांगी गई थी। Twitter अभी भी न्यू आईटी रूल्स के खिलाफ खड़ा है। क्या Twitter का पबजी जैसा हाल हो जाएगा? क्या वो भी बैन हो जाएगा? अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं।